अगर आपको कोई ऐसी ट्रिक पता चल जाए जिसकी मदद से आप मार्केट ओपन होते ही ये पता कर सके कि आज किस सेक्टर के अंदर आपका तेजी है और किस सेक्टर के अंदर आपका मंदी है, तो आपके जो इंट्राडे स्टॉक सिलेक्शन में आपको काफ़ी हेल्प हो जाएगी और आप बड़े ही आसानी से अपने इंट्राडे के जो आपके स्टॉक्स हैं वो आइडेंटिफाई कर सकते हो। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अमित कटारिया और आप सभी का स्वागत है business any time के यूट्यूब चैनल पे। आज की वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे एक ऐसी ट्रिक या ऐसे टूल के बारे में जिसकी मदद से आप मार्केट ओपन होते ही ये पता कर सकते हैं कि आज किस सेक्टर्स के अंदर आपका जो है ज़्यादा मूवमेंट है और किस सेक्टर के अंदर आपका कम मूवमेंट है, जिसकी हेल्प से आप बड़े ही आसानी से अपने इंट्राडे के जो स्टॉक्स हैं वो आपका आइडेंटिफाई कर सकते हो। जनरली क्या होता है कि जो फ्रेशर्स होते हैं, जो मार्केट के अंदर अभी न्यू आए हैं या फिर अभी जिन्हें काफ़ी कम टाइम मार्केट के अंदर हुआ है, उनको सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि इंट्राडे के जो आपके स्टॉक्स होते हैं उनको कैसे आइडेंटिफाई किया जाए ताकि मैक्सिमम से मैक्सिमम जो है वो आपका प्रॉफिट निकाला जा सके। या फिर वे ट्रेडर जिनके पास में फुल टाइम टाइम नहीं होता है, वो कहीं पे वर्किंग होते हैं, वो भी अपना जो Intraday Stocks हैं उनको आइडेंटिफाई प्रॉपर नहीं कर पाते, जिसकी वजह से वो मैक्सिमम प्रॉफिट जो है वो अर्न नहीं कर पाते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर आपकी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जो है वो आपको मिलने वाला है। आप जो मैं आज ट्रिक बताऊंगा उसका यूज़ करके आप मार्केट ओपन होते के साथ ही आप पता कर सकते हैं कि आज किन किन स्टॉक्स के अंदर आपका मूवमेंट रहेगा और आप किस इन स्टॉक्स के अंदर अपनी बाइंग का प्लान कर सकते हैं और किन स्टॉक्स के लिए आप जो है अपनी सेलिंग का प्लान कर सकते हैं। तो आपको जाना है गूगल के ऊपर, गूगल पे आपको जाके सर्च करना है इंट्राडे स्कैनर, ठीक है। जैसे ही आप इस पे जो है क्लिक करोगे तो इंट्राडे स्कैनर की जो आपकी वेबसाइट है वो आपकी यहाँ पे ओपन हो जाएगी। सिंपल आप अगर आप फर्स्ट टाइम इस पे आप ओपन कर रहे हैं तो आप साइन अप वाले ऑप्शन पे जाके अपना गूगल अपनी जो जीमेल आईडी है उसकी हेल्प से आप इसके अंदर आप बड़े आसानी से लॉगिन कर सकते हैं। उसके बाद लॉगिन करने के बाद में आपको जो है कुछ इस तरीके से जो है ये वेबसाइट आपकी ओपन हो जाएगी। आप अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है तो आप इसकी मोबाइल एप्लीकेशन भी गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपके पास में लैपटॉप ही होना ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप देखो इसकी जो वेबसाइट है वो यहाँ पे ओपन हो गया। तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे कुछ ग्रीन कलर के अंदर, रेड कलर के अंदर, जैसे फ्री में आपको यहाँ पे टॉप गेनर्स दिखा रहा है, आपका टॉप लूजर्स दिखा रहा है, लॉन्ग बिल्टअप आपका, शॉर्ट बिल्टअप, तो ये काफ़ी सारे ऑप्शंस जो है आपको टॉप इंट्राडे गेनर्स भी आपको यहाँ पे दिखा रहा है, टॉप इंट्राडे लूजर्स आपको यहाँ पे दिखा रहा है, टॉप गैप अप कितने स्टॉक्स के अंदर आपका गैप अप ओपन हुआ है, किन स्टॉक्स के अंदर आपका गैप डाउन ओपन हुआ है, तो ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे जिससे आपकी काफ़ी हेल्प हो जाएगी। आपको जाना है मार्केट वाले ऑप्शन पे, मार्केट वाले ऑप्शन पे आपको सेक्टर परफॉर्मेंस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप सेक्टर परफॉर्मेंस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको देखो ऊपर की तरफ कुछ ऑप्शन मिल जाएगा कि आपको वन डे सेक्टर परफॉर्मेंस देखनी है, seven day, thirty day, ninety days या फिर आप फिफ्टी टू डेज। तो अगर आप इंट्रा डे अपना प्लान करते हैं तो आप वन डे पे क्लिक करके आज जो मार्केट की परफॉर्मेंस है उसको चेक कर सकते हो। अगर आप स्विंग ट्रेडर है, मान लीजिए आप सात दिन एक मंथ दो मंथ अपने स्टॉक्स को होल्ड करना चाहते हो तो आप सेवन डेज पे क्लिक करके आप बड़े आसानी से देख सकते हैं कि लास्ट सेवन डेज के अंदर आपका किन सेक्टर्स के अंदर आपका सबसे ज़्यादा परफॉर्मेंस रही है। देखो अगर मैं यहाँ पे सेवन डे पे मैंने क्लिक किया तो आपका जो कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड जो सेक्टर है, कंस्ट्रक्शन का जो सेक्टर है उसके अंदर सबसे ज़्यादा तेज़ी आपको यहाँ पे देखी गई है। तो आप इससे आइडिया लगा सकते हैं कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर्स के अंदर जितने भी आपके स्टॉक्स हैं उनके अंदर आपका तेज़ी है और आप उसके अंदर कम टाइम के अंदर अच्छा खासा रिटर्न्स ले सकते हैं। ऐसे ही आप थर्टी डेज पे क्लिक करके थर्टी डेज का आप डाटा यहाँ पे देख सकते हैं। थर्टी डेज के अंदर आप देखो फर्स्ट में आपका कंस्ट्रक्शन ही है, सेकंड पे आपका यहाँ पे एनर्जी सेक्टर्स है। ऐसे आप 90 डेज के अंदर आप जो है प्लान कर सकते हो कि 90 डेज के अंदर आपका किन सेक्टर्स के अंदर आपका तेजी या फिर मंदी है। तो हम बात करते हैं इंट्राडे के अंदर। तो मैं फर्स्ट वन डे पे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो वन डे पे मतलब आज की हम लोग बात कर रहे हैं, आज है मेरा 11 जनवरी। तो 11 जनवरी के अंदर देखो आपका सबसे ज़्यादा जो आज के टाइम पे तेजी जो आप है जिस सेक्टर के अंदर वो है आपका निफ्टी कंज्यूमर्स के अंदर, ठीक है, जिसके अंदर आपका 1.25% का चेंजेस यहाँ पे देखा गया। अब मुझे स्टॉक्स कैसे आइडेंटिफाई मैं करूं कि भाई आ, मुझे ये तो पता, पता चल गया कि आज निफ्टी कंज्यूमर्स के अंदर आपका तेजी है, साथ ही साथ आप एनर्जी सेक्टर के अंदर आपका तेजी है। अगर आप आज देखोगे तो ओवरऑल आज मार्केट का जो व्यू है वो आपका बुलिश है, इसलिए आज देखोगे तो आज सारे लगभग मोस्टली मैक्सिमम सेक्टर्स के अंदर आपका तेजी है। कुछ एक सेक्टर्स हैं जिसके अंदर आपका आज के टाइम पर मंदी है, जैसे IT के अंदर आपका सबसे ज़्यादा मंदी है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो कंस्ट्रक्शन के अंदर भी आज मंदी है आपका, और मीडिया एंड एंटरटेनमेंट के अंदर मंदी है। अगर आप कल अगर आप देखते तो कल सबसे ज़्यादा जो सेक्टर परफॉर्म किया था वो आपका मीडिया एंड एंटरटेनमेंट ने किया था, लेकिन आज ये थोड़ा डाउन साइड है। लेकिन आज का जो टॉप परफॉर्मिंग सेक्टर है वो है आपका निफ्टी कंज्यूमर्स, क्लियर। तो यहाँ पे अब मैं इस पे जैसे मेरी ये बार में मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद में आप देखो राइट साइड में मुझे यहाँ पे स्टॉक्स की लिस्ट मिल जाएगी। ये वो स्टॉक्स हैं जो कि आपका निफ्टी कंज्यूमर्स के अंदर आते हैं। हैवल्स का स्टॉक्स है देखो 4.5, 4.6% आप भी गेन हुआ, ये अभी 5% से भी अबो था, अभी थोड़ा सा मार्केट सेटल हुई है तो ये 4.6 पे आ गया। ऐसे आपका वोल्टास जो है 3.2% चेंज हुआ है आज, आपका we guard जो है 1.75% चेंज हुआ है। ऐसे अगर मैं आपका एनर्जी सेक्टर्स पे अगर देखो आप ओवरऑल अगर आप निफ्टी कंज्यूमर्स के अंदर देखोगे तो कोई भी स्टॉक्स जो है आज आपका नेगेटिव नहीं है, सारे स्टॉक्स जो है वो आपका पॉजिटिव है। तो आप इन स्टॉक्स के अंदर आप जो है क्या कर सकते हो, यहाँ पे आप इन स्टॉक्स के अंदर आप प्लान कर सकते हो अपना इंट्राडे। जैसे मैं यहाँ पे आता हूँ अपने ट्रेडिंग व्यू के अंदर, हैवल्स का जो स्टॉक्स है मैं उसको यहाँ पे ओपन करता हूँ तो आप देख सकते हो ये मैंने फाइव मिनट का चार्ट ओपन किया हुआ है। आज यहाँ पे देखो इसके अंदर कितना आपका यहाँ पे मूवमेंट है, तो आप बड़े आसानी से प्लान कर सकते हो। यहाँ पे आपका थोड़ा गैप अप ओपन हुआ, फिर मार्केट थोड़ा ऊपर गया, काफ़ी देर कुछ देर इस पर्टिकुलर पोर्शन पे जो है मार्केट आपका यहाँ पे कुछ देर साइडवेज रहा, देन इसको ब्रेकआउट देने के बाद फिर से मार्केट आपका ऊपर गया, फिर मार्केट वापस से इसी लेवल को देखो आपका रिटेस्ट करके वापस से फिर ऊपर की तरफ जा रहा है। तो आप बड़े आसानी से आज हैवल्स के अंदर अपना इंट्राडे प्लान कर सकते हो।
इसके बाद में आपका यहाँ पे देखो वोल्टास है, वी गार्ड है। इसके बाद हम बात करते हैं आपका नेक्स्ट जो मेरा आपका सेक्टर परफॉर्मिंग है वो है आपका एनर्जी सेक्टर। तो आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे देखो एनर्जी सेक्टर से रिलेटेड जो स्टॉक्स हैं वो आपको मिल जाएंगे। सबसे टॉप परफॉर्मिंग आपका जो है टाटा पावर है, आज 2.66% का रिटर्न इसने दिया है। आईओसी है आपका जिसने 2.03 का परसेंट दिया है। बीपीसीएल है 1.43 का परसेंट का रिटर्न दिया है। तो आप जैसे हम लोग चलते हैं आपका टाटा पावर के अंदर, तो आप टाटा पावर के अंदर भी अपना आज का जो इंट्राडे है वो प्लान कर सकते हो। यहाँ पे देखो कंटिन्यूसली ऊपर गया, फिर वापस से थोड़ा सा नीचे की तरफ आया, फिर ऊपर गया, फिर से नीचे आ रहा है, लेकिन ऊपर जाएगा। अगर आप इसको 15 मिनट के चार्ट में देखोगे तो कंटिन्यूसली आपका ऊपर जा रहा है ये स्टॉक्स, ठीक है। तो आप इस तरीके से आप बड़े आसानी से जो है आप इसके अंदर आप कुछ इस तरीके से भी कर सकते हो। आप जैसे 15 मिनट की कैंडल्स को इसने के टॉप को इसने जैसे ही ब्रेक किया तो फिर देखो आपका ये ऊपर यहाँ पे गया और कितना पॉइंट यहाँ पे गया। अगर इस ब्रेकडाउन पे मैं यहाँ पे ट्रेड लेता तो आपका 1.25% मतलब 4.4 लगभग आपको यहाँ पे पर स्टॉक्स पे आपको यहाँ पे आपका जो प्रॉफिट है वो मिल जाता। इसके अलावा आप देखो आईओसी है आपका, बीपीसीएल है। इसके अलावा नेक्स्ट है आपका जो थर्ड मेरा जो सेक्टर है वो है आपका ऑटोमोबाइल सेक्टर। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे राइट साइड में आपको स्टॉक्स की लिस्ट मिल जाएगी। आज देखो हीरो मोटोकॉर्प ने आपका 3.55% का आज प्रेजेंट आज के टाइम पे जो है आज जो रिटर्न दिया है वो हीरो मोटोकॉर्प ने इतना दिया है। इसका स्टॉक्स हम लोग देख, देख लेते हैं आपका हीरो मोटोकॉर्प लिमिटेड पे जैसे ही जाते हैं तो यहाँ पे देखो आज जो स्टॉक्स है, मैं एक फाइव मिनट पे इसको शिफ्ट कर लेता हूँ। अब देखोगे तो आज कंटिन्यूसली मार्केट जो है आपका लगभग इस कैंडल पे मार्केट ओपन हुआ, कितनी बड़ी कैंडल आपका दिया और तब से ये कंटिन्यूसली ऊपर ही जा रहा है। बीच में यहाँ पे साइडवेज हुआ, देन उसके बाद में आप देखोगे तो उसके बाद फिर से ऊपर की तरफ ही आपका जा रहा है। तो आप इस तरीके से इस वेबसाइट को यूज़ करके आप बड़े ही आसानी से जो है अपना जो इंट्राडे का जो आपका सेटअप है उसको आप बड़े आसानी से प्लान कर सकते हो। स्विंग ट्रेडिंग करने का आपका प्लान है तो आप सेवन डेज पे आप शिफ्ट हो सकते हो। मान लीजिए आप सात दिन, दस दिन, पंद्रह दिन आप स्टॉक्स हैंडल होल्ड करना चाहते हो तो जैसे कंस्ट्रक्शंस ने पिछले सात दिन के अंदर काफ़ी अच्छा रिटर्न्स दिया है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपके कंस्ट्रक्शन के जो स्टॉक्स है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। जैसे आपका शोभा है, इसने थर्टी फाइव परसेंट का रिटर्न दिया लास्ट सेवन डेज के अंदर आपका। इसी तरीके से आपका जो है I R I B R real estate वाला है, इसने आपका सिक्सटीन परसेंट का, प्रेस्टीज ने आपका थर्टीन पॉइंट सिक्स परसेंट का, डीएलएफ ने ट्वेल्व परसेंट का। तो ये कुछ स्टॉक्स हैं जिन्होंने लास्ट सेवन डेज के अंदर आपको काफ़ी अच्छा खासा जो है आपका रिटर्न्स दिया है। इस तरीके से आप जैसे यहाँ पे एनर्जी सेक्टर्स पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे एनर्जी सेक्टर्स की मुझे आपका लिस्ट मिल जाएगी जिन्होंने लास्ट सेवन डेज के अंदर आपका काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। तो आप इस टूल्स को यूज़ करके अपना इंट्राडे सेटअप आप बड़े आसानी से आप कर सकते हैं। आज की वीडियो के अंदर मैंने इंट्राडे की बात की है। अगर आप चाहते हो कि मैं इस वेबसाइट को और ज़्यादा एक्सप्लोर करूं और हम लोग जो आपका स्विंग ट्रेडिंग और या फिर पोजिशनल ट्रेडिंग जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होती है उसके बारे में भी हम लोग जो आपका इस वेबसाइट को यूज़ करके अपना ट्रेड जो है वो आपका प्लान करें तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा।
नेक्स्ट वीडियो में जो है आने वाले टाइम में एक और वीडियो जो है आपका इस वेबसाइट से रिलेटेड जो है आपको प्रोवाइड करा दूंगा। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ। Okay, thank you.